Subscribe करें fully4world YouTube channel को और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी न्यू तमाम आने वाली वीडियो आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं fully4world YouTube channel. मेरा नाम है आज़म। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इसमें हम air conditioner को करने वाले हैं uninstall, यानी कि हम उतारेंगे air conditioner को। तो कैसे उतारा जाता है air conditioner, outdoor unit, indoor unit और इसकी विद gas store हम कैसे कर सकते हैं, मुकम्मल इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो टाइम वेस्ट नहीं करते, स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले जो है हमने indoor यूनिट पर यानी कि रूम पर आना है और अपने एसी को ऑन कर लेना है। मैंने अपने एसी को ऑन कर लिया है। टेम्परेचर जितना लास्ट हो सके यानी कि 16 तक कर लें तो बेहतर है। ओके, तो मैंने ऑन करने के बाद हम थोड़ा सा वेट करेंगे, यानी कि ऑन करना है, पहला स्टेप ये है। दूसरे नंबर पर हम outdoor यूनिट के पास आ जाएंगे। सबसे पहले हमने करनी है gas store, यानी कि हम गैस वेस्ट नहीं करना चाहते तो हम gas store करेंगे। थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा outdoor यूनिट जब तक ऑन नहीं हो जाता। तो अब outdoor यूनिट ऑन हो चुका है। अभी हमें सबसे पहले जो है इसकी एक जो है एल एन की, यानी कि एक वाल, छोटे वाला जो पाइप है उसको हमने ऑफ करना है जैसे ही हमारा outdoor यूनिट ऑन हो जाएगा। तो सबसे पहले हम छोटे वाला यानी कि डिस्चार्ज वाल जो है ब्रेक पाइप वाला वो हम ऑफ कर देंगे ताकि जो है गैस आगे ना जा सके और जितनी आगे ऑलरेडी जा चुकी है वो वापस ऊपर से यानी कि रिवर्स आपके outdoor यूनिट में आ जाए, यानी कि gas store हम इस तरह से करेंगे। अभी जो दूसरा वाल है इसमें हम थोड़ा सा टाइम लेंगे, यानी कि अच्छे से गैस जो है वापस आ जाए। तो यहाँ पर अभी हम कर रहे हैं gas store. अभी थोड़ा सा वेट कर लेते हैं ताकि गैस जो है वो अच्छे से डिस्चार्ज के आगे पाइप में जितनी भी थी, indoor यूनिट में जितनी भी थी, वो घूम कर वापस हमारे outdoor यूनिट में आ जाए। तो मिनिमम यानी कि मैक्सिमम आप तकरीबन एक मिनट, डेढ़ दो मिनट टाइम नॉर्मल यानी कि रख सकते हैं। ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगाना होता यहाँ पर। तो अभी थोड़ा सा हम वेट हमने किया। अब आहिस्ता आहिस्ता मैं इसको कोशिश करता हूँ ऑफ़ करने की और आहिस्ता आहिस्ता हम करेंगे अपने सक्शन वाल यानी कि बड़े वाले वाल को बाद में ऑफ। तो ओके, तो आपके पास कोई हेल्प के लिए हो जिसको आप फौरी कहें ऑफ करने के बाद कि यार air conditioner को ऑफ कर दो, तो वो रूम से जाकर आपके रिमोट से या फिर ब्रेकर को ऑफ कर दे। ओके, तो अभी मैं किसी को बोल दूंगा कि यार air conditioner फौरी ऑफ कर देना। ओके, तो अभी air conditioner का मैंने बोल दिया है, तो air conditioner जो है अभी ऑफ हो रहा है, तो मैं एल एन की को अच्छे से टाइट कर देता हूँ। ओके, तो air conditioner जो है वो अभी ओके ऑफ हो चुका है। तो मैं अब इसको एल एन की को ऑफ ही रखूँगा। तो इसको दोनों वाल्स को मैं यानी कि अच्छे से टाइट कर लेता हूँ। ये सक्शन वाला भी अच्छे से टाइट हो चुका है और डिस्चार्ज भी अच्छे से टाइट हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर इसकी जो वायर है outdoor यूनिट के पास, उसके कनेक्शन हम उतार देंगे।
दो वायरें हों, तीन हो, चार हो, सभी उतार देंगे। और जो पाइप है इसका जो नट है वो भी हम उतार देंगे, यानी कि इसकी पाइप के सक्शन डिस्चार्ज दोनों जो है वॉल नट दोनों के दोनों हम यहाँ से आसानी के साथ रेंच की मदद से खोल देंगे। डिस्चार्ज और सक्शन दोनों हमने रेंच खोल देने हैं, यानी कि सबसे पहले हमने एसी को ऑन करना है, फिर हमने outdoor यूनिट जो है उसको gas store करनी है और फिर हमने वायर वगैरह उतार लेनी है और आसानी से वो। ओके, तो अब यहाँ पर हम indoor यूनिट की तरफ आ चुके हैं, यानी कि अंदर वाली साइड पर है indoor यूनिट और बाहर आप देख सकते हैं कि प्लास्टिक पेरिस यानी कि वाइट सिरमट जो है वो लगा हुआ है। तो इसको अच्छे से हम उतार लेते हैं ताकि हम पाइप जो है आसानी से ओपन करके। ओके, तो हो चुका है ये क्लियर, ताकि हम आसानी से अब indoor यूनिट को भी ओपन कर सकें। अभी यहाँ पर भी सक्शन डिस्चार्ज आपको दो ही जो है नट मिलेंगे। तो सबसे पहले आप इजी होगा कि आप छोटे वाला नट ओपन करें, यानी कि डिस्चार्ज लाइन का नट ओपन करें, तो आपके लिए बड़ा नट ओपन करना आसानी से आसान हो जाएगा, यानी कि आपके लिए। ओके, तो यहाँ पर इसके नट वगैरह ओपन हमने कर देने हैं, वायर जो है वो उतार देनी है। ओके, तो मैंने सारा काम यहाँ पर कर लिया है, यानी कि नट से सिंपल दो थे वो उतार लिए और वायर जो है वो यहाँ से काट दी। वैसे काटनी बेहतर नहीं थी, indoor यूनिट से ओपन कर लेनी बेहतर थी, लेकिन चलें। ओके, तो इतना होने के बाद अब जो है हम indoor यूनिट को आसानी से बाहर उतारेंगे। तो सिंपल आप नीचे से ऊपर की तरफ प्रेस करेंगे तो खुद ब खुद अनलॉक हो जाएगा। कुछ लोगों को यहाँ पर प्रॉब्लम होती है तो आप आसानी से इसको नीचे से ऊपर की तरफ प्रेस करेंगे तो जितने भी आजकल मॉडल्स हैं सभी में ऐसा ही फंक्शन है, नीचे से ऊपर की तरफ प्रेस करेंगे तो ये अनलॉक हो जाएगा। ओके, indoor यूनिट भी उतर गया हमारा, outdoor यूनिट भी, और ये सिंपल एक रह गई इसकी ब्रैकेट फ्रेम। ये हम इसके ऊपर स्क्रू लगे होंगे तो वो स्क्रू हम ओपन करेंगे तो आसानी से चार पाँच छः स्क्रू होंगे, वो हम ओपन करेंगे तो उतर जाएगा। ओके, तो सारा सेटअप हमारे हमारे सामने है, outdoor यूनिट, indoor यूनिट और इसका फ्रेम प्लेट, और बैक साइड पर मैंने इसके रख दिए हैं पाइप्स वगैरह। तो यानी कि ऐसे आप आसानी के साथ इसकी मुकम्मल फिटिंग जो है uninstall कर सकते हैं, मुकम्मल फिटिंग। I hope कि आपको ये बहुत ही पसंद आई होगी ये वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी है ये वीडियो, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको लाइक करना चाहिए, शेयर करना चाहिए। मैं टारगेट रखता हूँ पंद्रह सौ लाइक चाहिए यार, उम्मीद है कि आप पंद्रह सौ लाइक आसानी से कर देंगे और आप पंद्रह सौ तो छोड़ें, आप दो हज़ार भी कर देंगे। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं fully4world चैनल पर, तो इस चैनल को Subscribe करें और अगर आप मज़ीद हमारी वीडियोस देखना चाहते हैं तो इसको यार ज़रूर Subscribe करें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।